मैं Major A K Kulshrestha आप सभी बालकों का padhaku pathshala में स्वागत करता हूँ। बालकों, आज हम Active voice से passive voice बनाने का सरल तरीका सीखेंगे। बच्चों, Verb की दो वॉइस होती हैं, Active voice और passive voice. Active voice में वाक्य का कर्ता जो कार्य कर रहा है वह कर्ता के स्थान पर होता है, जबकि passive voice में कर्ता को कर्ता की जगह न रखकर कर्म की जगह रखते हैं, अर्थात कर्ता के निमित्त कार्य होता है। Passive voice में और Active voice में क्या अंतर है, इसको समझने के लिए हमें भली प्रकार जान लेना चाहिए कि जो Active का कर्ता होगा वो passive में कर्म बन जाएगा और जो Active में कर्म होगा वो passive में कर्ता बन जाएगा। अर्थात स्पष्ट हो गया कि Active voice का कर्ता passive बनाते समय कर्म में बदल जाएगा तथा Active voice का कर्म passive बनाते समय passive voice का कर्ता बन जाएगा। हमें Active से passive बनाते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। जब हम Active से passive बनाएंगे तो हमें सर्वप्रथम इस बात को भली भांति समझ लेना चाहिए कि Active से passive केवल उन्हीं वाक्यों की बनेगी जिन वाक्यों में Transitive Verb प्रयोग हो। Transitive Verb मीन्स सकर्मक क्रिया, और समाने सहित कर्म माने कर्म, जो कर्म रखती हो। अब हमें यह कैसे पता पड़ेगा, हम ये कैसे जानेंगे कि इस Active voice की Verb Transitive है? Transitive Verb का पता चलाने के लिए सबसे सरल आसान तरीका है कि उस Active voice के वाक्य की Verb में क्या अथवा किसको लगाकर सवाल करें, प्रश्न पूछें, तो वो जो उत्तर होगा वो ऑब्जेक्ट होगा। जैसे बोर्ड पर एक वाक्य लिखा है, ही किल्स ए स्नेक, वो एक सांप को मारता है। मैंने किल क्रिया में क्या लगा के क्वेश्चन किया, वह क्या मारता है, तो उत्तर आवेगा ए स्नेक। तो हम समझ गए कि Transitive Verb का पता करने के लिए, सकर्मक क्रिया का पता करने के लिए हमें उस वर्ब में क्या अथवा किसको लगाकर प्रश्न कर लेने से जो उत्तर आवे अगर उस प्रश्न, उस वाक्य में, तो हमें समझ लेना चाहिए कि वर्ब ट्रांजिटिव है। आई लव मीरा, मैं इसमें किसको लगा के सवाल कर रहा हूं तो उत्तर आ रहा है। मैं किसको प्यार करता हूं, उत्तर आएगा मीरा, मीरा ऑब्जेक्ट होगी। तीसरी बात हमें ये ध्यान रखनी चाहिए कि जब भी हम passive voice बनाएं तो पैसिव रचना में बी क्रिया के रूप के साथ वर्ब की 3rd form का आना अनिवार्य है। एक बार को बाई आवे तो आवे, ना आवे तो ना भी आवे। जैसे एक वाक्य है, ही वाज हैंग्ड, उसको फांसी दे दी गई, बाई नहीं आई, by the police, by the jailer, ऐसा इसमें कुछ नहीं है। तो बाई पैसिव की पहचान नहीं है। असली पहचान है passive voice की कि वाक्य के अंदर बी क्रिया के रूप के साथ वर्ब की 3rd form आना अनिवार्य है। बी क्रिया के रूप हमारे पास कौन से हैं? Is, am, are, was, were, will be, shall be, continuous में Being, परफेक्ट में been. इनके साथ वर्ब की 3rd form अगर आ रही है तो वाक्य निश्चित ही passive voice का होगा। यह बात जब स्पष्ट हो गई तो एक्टिव वाक्यों को पैसिव बदलने में कोई भी मुश्किल नहीं है। आप उदाहरणों से समझें। बोर्ड पर लिखा है he kills a snake, he subject, kills verb, a snake object.
आपको Passive बनाते समय जो चीज Active में सब्जेक्ट है ही, तो उसे Passive में ऑब्जेक्ट बना देंगे और एक प्रीपोजिशन वाई का प्रयोग करेंगे। यहाँ ही का ऑब्जेक्ट हिम तो वाई के साथ लगा दिया गया है। ए स्नेक को कर्ता बना दिया, कर्म को कर्ता बना दिया और Be क्रिया का रूप और Verb की 3rd form रख दी। चूंकि ये वाक्य Present Indefinite का है तो Be क्रिया का रूप हमने इस पड़ोसी टेंस से उधार मांग लिया। इस Present Indefinite tense के पास कोई Be क्रिया का रूप नहीं है, तो इसने अपने पड़ोसी Present continuous से is am are मांग लिए उधार। जैसा भी नया सब्जेक्ट है उसके अनुसार is am are यहाँ Present Indefinite में Be क्रिया के रूप में प्रयोग होगा। जैसे यहाँ ही किल्स ए स्नेक, तो यहाँ स्नेक ए स्नेक सिंगुलर है तो इज का प्रयोग किया गया है। पड़ोसी टेंस ने इस Present Indefinite को Be क्रिया का रूप उधार दे दिया, तो हमारी Passive बड़े आसानी से बन गई। A snake is killed by him. अगर हम Present Indefinite का एक नेगेटिव सेंटेंस लें, he does not kill a snake, अब इसकी हम Passive बनाएं तो नेगेटिव है तो ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, Be क्रिया के रूप के बाद नॉट का प्रयोग हो जाएगा। परंतु कर्ता को कर्म और कर्म को कर्ता, ये तो हमें Passive में अवश्य ही बनाने हैं। तो हमने he does not kill a snake की Passive बनाई, a snake is not killed by him. अगर यह वाक्य प्रश्नवाचक होता, does he kill a snake, तो हम इसकी Passive बनाते समय जो Be क्रिया का रूप है उसे आगे ले आएंगे, is a snake killed by him, mark of interrogation. अगर डब्ल्यू एच भी होता कोई तो डब्ल्यू एच को भी आगे रखते, वाई इज ए स्नेक, जैसे why does he kill a snake, इसकी हमने Passive बनाई, why is a snake killed by him.
अगर हु वाला वाक्य होता तो हम हु का ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्ट बनाते बाई के साथ प्रयोग करके पीछे ले जाते, लेकिन प्रश्नवाचक फिर कैसे बनता? इसलिए हु वाले वाक्यों में विशेष सावधानी रखनी है कि बाई हुम जो पीछे जाना चाहिए था नियमानुसार वो पीछे नहीं रखा जाएगा, नहीं तो इंटरोगेटिव नहीं बनता। इसलिए बाई हुम को हमने पहले ही रखा। बाई हुम चूंकि यू है सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट, तो आर का प्रयोग किया या नया सब्जेक्ट यू होने के कारण, तो by whom are you helped. Present indefinite tense की passive बनाने का नियम सीखने के उपरांत अब हम past indefinite का passive बनाना सीखेंगे। past indefinite के लिए कोई मुश्किल कार्य नहीं है। कर्ता को कर्म, कर्म को कर्ता, लेकिन Be क्रिया का रूप और Verb की 3rd form दोनों के बीच में रखनी है। अब Be क्रिया का रूप past indefinite पे है नहीं, तो उसने अपने पड़ोसी टेंस past continuous से वाज वर उधार मांग लिया। तो past indefinite की जब passive बनाओ तो past continuous से वाज और वर को उधार ले लो। जैसे ही रोट ए लेटर, उसने एक पत्र लिखा, past indefinite, subject he, wrote verb, क्या लिखा? ए लेटर। ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, और इन दोनों के बीच में Be क्रिया के रूप के साथ अगर हम Verb की 3rd form रख दें तो यह स्ट्रक्चर passive voice की होती है। रखवाइए, ए लेटर को आपने सब्जेक्ट बना दिया, a letter tense past indefinite है, Be क्रिया का रूप उधार लेकर आए, वाज या वर में से क्या लेटर सिंगुलर है, वाज का प्रयोग कर दो। ए लेटर वाज Verb की 3rd form रिटन और सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना दिया बाई हिम। क्लियर? नेगेटिव होता तो वाज नॉट वर नॉट आ जाती, इंटरोगेटिव होता वाज वर आगे रख जाएगी, जैसा हमने Present Indefinite में सीखा। क्लियर? अगर डब्ल्यू एच का इंटरोगेटिव होता तो डब्ल्यू एच भी आगे आ जाता और Be क्रिया का रूप आगे आ जाता।
और आसानी से इसकी passive voice, past indefinite की passive voice बन जाती। अब सीखें जरा future indefinite की passive voice बनाने के लिए। एक वाक्य हम future indefinite tense का लिखते हैं, I shall give you a book. बालको, यहाँ गिव क्रिया दो दो कर्म रख रही है। मैं तुमको दूंगा एक किताब। क्या दूंगा? एक किताब, एक ऑब्जेक्ट। किसको दूंगा? तुमको दूंगा, दो ऑब्जेक्ट। तो हमारे पास दो दो ऑब्जेक्ट हैं। जब Active voice के वाक्य में दो ऑब्जेक्ट हों तो हम स्वतंत्र हैं कि हम पहले ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाएं या दूसरे ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाएं, तो दो प्रकार से passive बन जाएगी। देखें, पहली बार हम यू को सब्जेक्ट बनाएंगे तो passive voice किस प्रकार बनेगी। आपने यू को सब्जेक्ट बना दिया, you by मी पीछे ले गए, सब्जेक्ट को आपने ऑब्जेक्ट बना दिया। अब Be क्रिया का रूप और Verb की 3rd form भरनी है। हमारा कर्ता यू है, future indefinite का वाक्य है, इसके लिए Be क्रिया का रूप कहां से लाएंगे, क्योंकि future indefinite पे तो Be क्रिया का रूप है नहीं। तो उसने अपने पड़ोसी future continuous से उधार ले लिया। Future continuous में will be, shall be का प्रयोग होता है, तो यहाँ will be या शैल Be कर नए कर्ता के अनुसार लग जाएगा। यू के साथ will be, you will be, Verb की 3rd form रख दी, given a book by me. Clear. अगर हम यू को सब्जेक्ट ना बनाएं passive बनाते समय, तो ए बुक को बना लें। ए बुक को बनाएं तो कैसे हो जाएगा? A book will be, Be क्रिया का रूप आ गया will be, Verb की 3rd form आ गई, गिवन to you by me. तो यहाँ दो passive बन गई। ये दो passive क्यों बनी, फिर सुन ले। यदि किसी वाक्य में दो दो कर्म हो तो हम स्वतंत्र हैं कि किसी को एक कर्म को कर्ता बना सकते हैं, दूसरे कर्म को भी कर्ता बना के passive बना सकते हैं। क्लियर? अब आओ present continuous के वाक्यों की एक उदाहरण लेते हैं। Present continuous वाक्य का को बोर्ड पर एक वाक्य लिखा है जो present continuous का है। He is playing cricket. इसमें ही सब्जेक्ट, प्लेइंग Verb, क्या खेल रहा है ऑब्जेक्ट। आपको क्या कार्रवाई करनी है? सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट, और दोनों के बीच में Be क्रिया का रूप और Verb की 3rd form भरनी है। इस समीकरण में मान रख दीजिए, रखिए। नया सब्जेक्ट हो गया क्रिकेट, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना दिया by me, by him, ही है कर्ता, by him. अब इन दोनों के बीच में Be क्रिया का रूप और Verb की 3rd form रखनी है। Present continuous के पास Be क्रिया का रूप is am are है, लेकिन ये आईएनजी टेंस के रूप में जाना जाता है क्योंकि इनके वाक्यों में आईएनजी लगती है ट्रांसलेशन करते समय। Passive voice कहती है कि मुझे Be क्रिया की Verb की 3rd form चाहिए, तो फिर हमें क्या करना चाहिए? हमें Being का प्रयोग और बढ़ा देना चाहिए। तो present continuous में is being, am being, are being नए कर्ता के अनुसार चयन कर लिया जाएगा। यहाँ पर नया कर्ता क्रिकेट सिंगुलर है, is being, cricket is being, Verb की 3rd form played by him है। तो आपने present continuous की भी passive बनाना सीखा। इसका नेगेटिव होता तो इज के बाद नॉट का प्रयोग करते। He is not playing cricket, cricket is not being played by him.
इंटरोगेटिव होता इज ही प्लेइंग क्रिकेट, तो आप इसका घबराने की जरूरत नहीं, इज को उठा के पहले रख देते। Is cricket being played by him, W H होता, डब्ल्यू एच भी आगे चला जाता और बी क्रिया का हिस्सा भी आगे चला जाता, is am are was were जो भी है। समझ गए? इसके बाद आता है हमारा past continuous की passive बनाना। past continuous के लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है, बी क्रिया के रूप में परिवर्तन करना पड़ेगा बस। यहां पर बी क्रिया का रूप उपलब्ध है, लेकिन I N G होने की जरूरत पड़ेगी टेंस के लिए, तो हमने वाज Being वर Being का प्रयोग कर सकते हैं, करना पड़ेगा। जैसे एक वाक्य लो, I was reading the Ramayan, मैं रामायण पढ़ रहा था। आई सब्जेक्ट, रीडिंग वर्ब, क्या पढ़ रहा था? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट का पता लगाने के लिए मैंने बता रखा है क्या अथवा किसको वर्ब में प्रश्न करने पर उत्तर जो होता है वो ऑब्जेक्ट होता है। ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, और दोनों के बीच में बी क्रिया का रूप और वर्ब की 3rd form भरनी है। दी रामायण नया सब्जेक्ट हो गया, the Ramayan by me, subject को आपने ऑब्जेक्ट में बदल दिया प्रीपोजिशन बाई का प्रयोग करते हुए। अब बी क्रिया का रूप और वर्ब की 3rd form भरना रह गया। बी क्रिया का रूप past continuous में वाज Being अथवा वर Being, सिंगुलर सब्जेक्ट है was being. The Ramayan was being verb की 3rd form रेड, passive बन गई। The Ramayan was being read by me. Interrogative होता, वाज नेगेटिव होता, I was not reading the Ramayan, तो नॉट कहां जाती बालको? The Ramayan was not being read by me. Interrogative होता, was I reading the Ramayan, तो आप भी वाज को उठा के पहले रख देते। Was the Ramayan being read by me, W H होता तो डब्ल्यू एच भी आगे हो जाता। क्लियर? Future continuous की passive voice कभी नहीं बनाते।
क्लियर? हम खेल रहे होंगे, जब खेल लोगे तो बना लेंगे, वो खेलेगा ही नहीं, बनाएंगे ही नहीं। अब आइए Present perfect की passive voice बनाना, इसका एक उदाहरण लेते हैं। I have seen the Taj, मैं ताज देख चुका हूं। Present perfect का वाक्य है। कौन से टेंस का वाक्य है? Present perfect का। आई सब्जेक्ट, सीन वर्ब, क्या देख चुका हूं, क्या और किसको, उत्तर बराबर ऑब्जेक्ट, तो दी ताज ऑब्जेक्ट हुआ। ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, और दोनों के बीच में Be क्रिया का रूप और Verb की 3rd form बनने से ही passive बनती है। बना दो दी ताज बाय मी। अब Be क्रिया का रूप और Verb की 3rd form दोनों के बीच में लगा दो, बड़ा सरल है। Be क्रिया का रूप छांटने में बच्चे गलती करते हैं, तो मैंने बोर्ड पर एक चार्ट बना दिया है। इस चार्ट में एरो लगाए गए हैं, ये एरो आपको गाइड कर देंगे। अब हम चूंकि Present perfect की passive बना रहे हैं, इस पे Be क्रिया का रूप है नहीं, तो क्या करे ये टेंस? तो इसने अपने पड़ोसी से मांग लिया हैज been, have been. जो भी सब्जेक्ट है उसके हिसाब से हैज been, have been यहाँ प्रयोग हो जाएगी। दी ताज सिंगुलर है, has been, the Taj has been, Verb की 3rd form seen by me. Perfect tense में 3rd form अवेलेबल ही होगी तो और सरलता हो जाती है। इसका अगर नेगेटिव होता तो बच्चों नॉट कहां लगाते हैं? फर्स्ट एलिमेंट के तुरंत बाद। I have not seen the Taj, the Taj has not been seen by me. Interrogative होता have I seen the Taj, तो आप भी हैज को आगे लगा देते, has the Taj been seen by me. W H होता, डब्ल्यू एच और हैज आगे आ जाता। तो हम इस प्रकार Present perfect के वाक्यों की passive बना सकते हैं। यही कार्रवाई हमें Past perfect के वाक्यों में करनी है। यहां पर अंतर क्या आवेगा? ये अपने पड़ोसी से Be क्रिया का रूप उधार मांगेगा, क्योंकि इस पे स्वयं तो है नहीं। इसने अपना हैड बीन इसे उधार दे दिया। जैसे एक वाक्य देखें, I had solved.
the question. मैंने प्रश्न हल कर लिया, कर चुका था, मैं प्रश्न हल कर चुका था। आई सब्जेक्ट, सॉल्व्ड वर्ब, क्या चीज के दी क्वेश्चन, दी क्वेश्चन को सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, और दोनों के बीच में बी क्रिया का रूप और वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये स्ट्रक्चर ही passive voice है। करवाओ, दी क्वेश्चन को सब्जेक्ट बना दिया, the question by me, subject को ऑब्जेक्ट बना लाई। अब बी क्रिया का रूप और वर्ब की थर्ड फॉर्म भर दो। बी क्रिया का रूप खूब अच्छी तरह चेक कर लो, टेंस देखकर। Past perfect है, इस पे है नहीं बी क्रिया का रूप। ये पड़ोसी से उधार ले आया, had been. The question had been, verb की third form solved by me. The question had been solved by me. Negative होता बच्चों तो नॉट कहां लग जाती, हैड के बाद। I had not solved the question, the question had not been solved by me. अगर प्रश्नवाचक होता, इंटरोगेटिव होता, हैड को आगे उठा लाओ, बीन वहीं रहा आएगा। Had the question been solved by me. Clear? Future perfect के passive बनाने के लिए क्या तरीका है, एक उदाहरण से इसे भी समझ लो। I shall have helped you, I shall have helped you. Future perfect का सेंटेंस लिया है। आई सब्जेक्ट, हेल्प्ड वर्ब, किसको, यू को, यू को सब्जेक्ट, आई को ऑब्जेक्ट, दोनों के बीच में बी क्रिया का रूप और वर्ब की थर्ड फॉर्म। करवाइए। नया कर्ता यू ले आए, यू ऑब्जेक्ट बना दिया बाय मी। Future perfect के लिए बच्चों बी क्रिया का रूप उसके पड़ोसी टेंस Future perfect continuous से उधार मांग लिया जाएगा। इस टेंस में विल हैव बीन या शैल हैव बीन प्रयोग होते हैं। नए कर्ता के हिसाब से विल हैव बीन या शैल हैव बीन में से एक लगाओगे। यू के साथ will have been, you will have been Verb की third form helped by me. Clear? Negative हो तो देखो बच्चों नॉट का प्रयोग विल के तुरंत बाद कर दो। I shall not have helped you. कैसे बनाएगी passive? You will not have been helped by me. Interrogative हो, विल या शैल जो भी है उसे आगे ले आओ। डब्ल्यू एच हो, डब्ल्यू एच विल शैल आगे आ जाएगा। क्लियर? अब आइए Present perfect continuous, इस टेंस की passive voice बनती नहीं। Past perfect continuous, इस टेंस की passive voice बनती नहीं। Future perfect continuous की passive voice बनती नहीं। तो हमारे बारह में से कितने tenses की passive voice बच्चों बना करेगी? आठ बटे बारह। क्या मतलब? बारह टेंसों में से हमारी केवल आठ टेंसों की ही passive बनेगी। आठ टेंस कौन कौन से? Present indefinite, past indefinite, future indefinite, यानी इंडेफिनिट के तीनों। continuous में present continuous और past continuous की ही passive voice बनेगी। Future continuous के वाक्यों की passive voice नहीं ब, नहीं बनती। Present perfect, past perfect, future perfect की passive voice बन जाएगी। इसको present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous, इन तीनों टेंसों की बनती नहीं है। तो आज हमने बारह में से आठ टेंसों की जो passive voice बनती है उनका अध्ययन बड़े अच्छी तरह से कर लिया। इनकी प्रैक्टिस करनी चाहिए क्योंकि यह हर कक्षा की परीक्षाओं में और कंपटीशंस में खूब पूछे जाते हैं। इसी क्रम में कुछ Active से Passive बनाने के और भी तरीके और भी प्रकार के वाक्यों की Passive बनाना सीखेंगे। Thank you.